कौन कहता है कौन कहता है कि नेचर और सिग्नेचर कभी नहीं बदलते हैं? कौन कहता है कि नेचर और सिग्नेचर कभी नहीं बदलते? अगर चोट हाथ पे लगे तो सिग्नेचर और दिल पे लगे तो नेचर बदल जाते हैं। Hello friends, my name is Abhi Pandey, I hope you will be fine. आज का हमारा टॉपिक है Progesterone. क्या है आज का हमारा टॉपिक? Progesterone. Progesterone बहुत ही इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग टॉपिक है, बस आप इस टॉपिक को ध्यान से देखिए और समझिए समझिए बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। तो क्या है, क्या सारी चीज़ें हैं, तो उस चीज़ को हम ध्यान से देखते हैं। क्यों? क्योंकि आज का हमारा टॉपिक है Progesterone. तो Progesterone पे हम आज पूरा डिटेल आपको बताएंगे, बस आप इस चीज़ को ध्यान से सुनिए कि क्या है Progesterone. Progesterone Progesterone को स्टेरॉयड हार्मोन भी कहते हैं। क्या? Progesterone को स्टेरॉयड हार्मोन भी कहते हैं। इसका दूसरा नाम है सेक्स हार्मोन, ठीक है, इसे सेक्स हार्मोन के नाम पे भी जानते हैं, ठीक है। इस हार्मोन को सेक्स हार्मोन या स्टेरॉयड हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। कहीं-कहीं आपको इसे Pregnancy Hormone के नाम से भी आप इस चीज़ को जानेंगे। किसे? Progesterone को। आज का क्या टॉपिक था हमारा? Progesterone. Progesterone को स्टेरॉयड हार्मोन भी कहते हैं, इसी को सेक्स हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। कहीं-कहीं आपको इसी, इसी हार्मोन को Pregnancy Hormone के नाम से भी आप इस चीज़ को जानेंगे, ठीक है। तो Progesterone बहुत ही इंपॉर्टेंट हार्मोन है हमारे बॉडी के लिए, हमारी लाइफ के लिए, या कह सकते हैं एक अच्छे जीवन के लिए Progesterone बहुत ही इंपॉर्टेंट भूमिका अदा करता है। कैसे क्या सारी चीज़ें हैं, कैसे क्या भूमिका अदा करता है, इस चीज़ को हम यहाँ पे देखेंगे, क्लियरिफाई, क्लियरिफाई आपको करेंगे। तो कैसे क्या है इस चीज़ को हम यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ठीक है, इस चीज़ को हम देखते हैं। ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, ठीक है। ए, ए, ये है फीमेल रिप्रोडक्टिव हमारा सिस्टम, ठीक है। और ये यहाँ पे जो आपको दिखाया गया है, ये सारी चीज़ें, ये आपको जो दिखाया गया है, ये है ओवरी। क्या है? ये है ओवरी, ठीक है। ये है आपका क्या है? ये है ओवरी है, ठीक है, ओवरी है। और ये जो ये जो आपको स्ट्रक्चर दिखाया जा रहा है, यहाँ पे लिखा है, ये है यूट्रस, ये है सर्विक्स, ये है विजाइना, ठीक है, सारी चीज़ें हैं। अब इस ओवरी को, इस ओवरी को जो फीमेल, फीमेल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम में जो ये ओवरी है, इसी ओवरी को हम जूम करके यहाँ पे दिखा रहे हैं, आपको इस चीज़ को समझा रहे हैं, ठीक है। आई आप इस चीज़ को बहुत ध्यान से देखिए। अगर इस फिगर को आप अच्छी तरह से समझ गए तो आपको Progesterone hormone समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बस आप इस प्रोसेस को अच्छे से देखिए कि क्या है Progesterone, ठीक है। ये क्या है हमारा फिगर? ये है फिगर जो है, ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का फिगर है। ये है ओवरी, इसी ओवरी को हम यहाँ पे जूम करके आपको दिखा रहे हैं, ठीक है। अब इस ओवरी के अंदर क्या क्या सारी चीज़ें हैं उस चीज़ को आप देखें। ये जो आपको रेड कलर का दिखाया गया है, ये है ब्लड वेसल्स। ये आपको जो रेड कलर का दिखाया गया है, ये क्या है? ये है ब्लड वेसल्स, ठीक है। और यहाँ पे जो छोटा छोटा दिखाया गया है, ये है फॉलिकल्स, ठीक है। क्या है? फॉलिकल्स। अब फॉलिकल्स जो है ये धीरे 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 डेवलप करेगा, ग्रोथ करेगा। ग्रोथ कैसे करेगा? एफ एस एच और L H S. F S H मतलब क्या है? Follicle stimulating hormone. अब एल एच एच का मतलब हो गया ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन, ठीक है। अब एफ एस एच और एल एच एच हार्मोन कहाँ से सिक्रेट होता है? तो रहा सवाल एफ एस एच और एल एच एच हार्मोन जो है, यह पी जी लिखा हुआ मतलब पिट्यूटरी ग्लैंड से यह हार्मोन सिक्रेट होता है, एफ एस एच और एल एच एच हार्मोन, ठीक है।
सिक्रेट होता है। एफएसएच जो है फॉलिक स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, यह फॉलिकल को ग्रोथ मतलब फॉलिकल के डेवलपमेंट में काफ़ी ज़्यादा इसकी भूमिका होती है। यह फॉलिकल को ग्रोथ करवाता है। कैसे ग्रोथ करवाता है? यह फॉलिकल्स हैं, ठीक है। एफएसएच इस चीज़ को क्या करेगा, इस चीज़ को ग्रोथ करवाएगा और यह फॉलिकल जो है प्राइमरी फॉलिकल में कन्वर्ट होगा। अब प्राइमरी से फिर यह सेकेंडरी में कन्वर्ट होगा और सेकेंडरी से फिर यह यही फॉलिकल्स डेवलप होके ग्राफियन फॉलिकल बनाएगा। क्या? ग्राफियन फॉलिकल बनाएगा। किसकी, कौन ग्राफियन फॉलिकल इस चीज़ को बनाएगा? F S H, follicle stimulating hormone, ठीक है। I hope आपको फॉलिक स्टिमुलेटिंग हार्मोन कैसे फॉलिक को डेवलप करवा रहा है यह चीज़ आपको समझ में आई होगी, ठीक है। फॉलिक स्टिमुलेटिंग हार्मोन कैसे कहाँ से डेवलप हो रहा है समझ में आया होगा आपको, ठीक है। अब हम देखते हैं जो Progesterone hormone है, ठीक है। Progesterone hormone जो है, यह Progesterone hormone को प्रोजेस्टिन, प्रोजेस्टिन नाम का जो एक हार्मोन होता है वह सिंथेटिक हार्मोन है। प्रोजेस्टिन जो है एक सिंथेटिक हार्मोन है जो कि सेम काम, जो काम Progesterone करता है वही काम प्रोजेस्टिन करता है, ठीक है। तो Progesterone का सेम काम प्रोजेस्टिन भी करता है, ठीक है। अब यह Progesterone जो है यह कहाँ से सिक्रीट होता है, बात आई Progesterone, ठीक है। यह फीमेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, यहाँ ये ओवरी है, ओवरी को हम जूम करके दिखा रहे हैं, लेकिन मेन मुद्दा यह हुआ, यह हुआ कि Progesterone सिक्रीट कहाँ से हुआ। जाहिर सी बात है, यह बात तो आएगी ना कि जाहिर सी बात है जब हम इस चीज़ को पढ़ रहे हैं और हमारे बॉडी में इसकी इतनी ज़्यादा भूमिका है तो यह सिक्रीट कहाँ से होता है। तो अगर हम इसके सिक्रीशन की बात करें तो फीमेल में यह सिक्रीट होता है, फीमेल में, फीमेल के ओवरी पार्ट से, ओवरी पार्ट के कार्पस लुटियम से, ठीक है। फीमेल के ओवरी पार्ट के कार्पस लुटियम से Progesterone सिक्रीट होता है। और रहा सवाल मेल, तो मेल में तो ओवरी होता नहीं है, जाहिर सी बात है मेल में ओवरी नहीं होता है ना, तो मेल में एड्रिनल ग्लैंड होता है, एड्रिनल ग्लैंड से यह Progesterone सिक्रीट होता है, जो कि किडनी के ऊपर हमारा पाया जाता है एड्रिनल ग्लैंड, वहाँ से Progesterone सिक्रीट होता है। अब कहेंगे आप कि फीमेल के ऊपर, फीमेल के भी किडनी के ऊपर एड्रिनल ग्लैंड होता है, हाँ होता है, फीमेल में भी वहाँ से सिक्रीट होता है, बस ज़्यादातर फीमेल में यह ज़्यादातर क्या कहते हैं, अधिकतर मतलब लगभग सौ में से 95% यह सिक्रीशन Progesterone का फीमेल के ओवरी पार्ट के कार्पस लुटियम से ही होता है। रहा सवाल मेल में, तो मेल में यह एड्रिनल ग्लैंड से यह सिक्रीट होता है, कौन? Progesterone. I hope आपको इसका सिक्रीशन समझ में आया होगा। अब हम देखते हैं कि फॉलिकल डेवलप कैसे कर रहा है, ठीक है। ये ओवरी था, ये फीमेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, ठीक है। ये ओवरी है, ओवरी को हम यहाँ जूम करके आपको दिखा रहे हैं। ये फॉलिकल है, फॉलिकल ग्रोथ कर रहा है किसकी मदद से? फॉलिक स्टिमुलेटिंग हार्मोन की मदद से। ग्रोथ करते करते ग्रोथ किया, फर्स्ट स्टेप में प्राइमरी स्टेप हुआ, वो प्राइमरी फॉलिकल बना, उसके बाद सेकेंडरी, उसके बाद ग्राफियन फॉलिकल बना, ठीक है। अब यह जो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है, यह ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन ब्लड में जब ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन इंक्रीज होता है, मतलब ब्लड में ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का जब लेवल अधिक होता है, तो यह ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन हार्मोन जो करता है ग्राफियन फॉलिकल को रैप्चर कर देता है। ध्यान दीजिए, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का जब लेवल ब्लड में अधिक होता है तो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन ग्राफियन फॉलिकल को रैप्चर कर देगा। अब ग्राफियन फॉलिकल जब देखिए यहाँ पे दिखाया गया, ग्राफियन फॉलिकल जब रैप्चर हो जाता है तो यहाँ से ओवम निकलता है, ठीक है, यहाँ से ओवम निकलता है। इस ओवम के निकलने की प्रक्रिया को ओव्यूलेशन कहते हैं। क्या? इस ओवम के बाहर निकलने की प्रक्रिया को ओव्यूलेशन कहते हैं। क्या? ओव्यूलेशन कहते हैं। इसी, इसी ओव्यूलेशन को जब मैंने, जब मैं एचसीजी पढ़ा रहा था आपको, HCG human chorionic gonadotropic hormone, वहाँ पे जब मैंने आपके बताया, बता रहा था कि मतलब कैसे ब्लड अर्ली डिटेक्शन ब्लड में करते हैं एचसीजी का, फिर यूरिन में करते हैं, तो जब मैंने ब्लड का डिटेक्शन बताया था तो मैंने कहा था जब किसी फीमेल का पीरियड आता है तो पीरियड का जो पहला दिन होता है वहाँ से लेके चौदहवें दिन तक, चौदहवें दिन के बाद हम, चौदहवें दिन, चौदहवें दिन तक हम कोई भी टेस्ट नहीं करते। चौदहवें दिन के बाद हम आठ, चौदहवें दिन के बाद आठ से नौ दिन के बाद हम उसका ब्लड से, ब्लड के, ब्लड में जो सीरम होता है, सीरम से हम उसका टेस्ट करते हैं, किसका, एचसीजी लेवल का डिटेक्ट करते हैं हम कि फीमेल प्रेग्नेंट हुई है कि नहीं हुई है। लेकिन हम फर्स्ट पीरियड से लेके हम फर्स्ट दिन से लेकर चौदहवें दिन का टाइम क्यों देते हैं? क्योंकि जो चौदहवें दिन का टाइम होता है, चौदह, चौदह दिन तक, वह ओवुलेशन का टाइम होता है। ओवुलेशन का मतलब वहाँ से ओवम कार्पस ल्यूटियम से, ग्राफियन फॉलिकल से ओवम बाहर निकलता है। अब बाहर निकलने की प्रक्रिया को ओवुलेशन कहते हैं, ठीक है। यही वो चीज़ें थी, ठीक, मतलब कैसे क्यों हम चौदह दिन के बाद, चौदह दिन के बाद हम आठ से नौ दिन छोड़ने के बाद हम उसके बाद टेस्ट करते हैं ओवुलेशन कैसे क्या चीज़ें हैं। तो यह चीज़, यही प्रोसेस है वहाँ पर भी, इसीलिए हम चौदह दिन छोड़ के हम उसका टेस्ट करते हैं, ठीक है। I hope आपको ओवुलेशन की प्रक्रिया समझ में आई होगी। जब एलएच ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन ब्लड में ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का लेवल अधिक होता है तो यही हार्मोन ग्राफियन फॉलिकल को रैप्चर कर देता है। रैप्चर कर देगा तो वहाँ से ओवम बाहर निकलता है। इसी ओवम को बाहर निकलने की प्रक्रिया को ओवुलेशन कहते हैं, ठीक है। अब ये, और जो यह पार्टिकल बचा हुआ है, मतलब जो ये पार्ट बचा हुआ आपको ब्लैक ब्लैक कलर का दिख रहा होगा, जो रैप्चर हुआ, रैप्चर होने के बाद यह ओवम बाहर निकला, बाहर निकलने की प्रक्रिया को ओवुलेशन कहते हैं। अब जो ये ऊपर का ढांचा बचा हुआ है यही, यही नेक्स्ट स्टेप में कार्पस ल्यूटियम में कन्वर्ट होता है, ठीक है। यही कार्पस ल्यूटियम में कन्वर्ट होता है, हो जाता है। यही कार्पस ल्यूटियम Progesterone hormone का सिक्रीशन करती है, ठीक है। यही कार्पस ल्यूटियम Progesterone hormone का सिक्रीशन करता है, ठीक है, Progesterone hormone का सिक्रीशन करता है, ठीक। अब उसके बाद में जो आ, उसके बाद में जो यह सिक्रीशन करता है, Progesterone hormone सिक्रीट हो रहा है, ठीक है। अब उसके बाद में जो यह यूट्रस है, ठीक है, यूट्रस की जो मतलब यूट्रस है, यूट्रस की जो यह मतलब अंदर की जो यूट्रस की जो ये लेयर होती है, ठीक है, यह जो लेयर है यह तीन बो, जो यूट्रस की बोन होती है तीन लेयर से मिलकर बनी होती है। प्री, प्रीमेट्रियम से एक, प्रीमेट्रियम से जो पहली वाली लेयर होती है वह प्रीमेट्रियम से बनी होती है, और जो सेकंड लेयर होती है वह मायोमेट्रियम से बनी होती है, और जो थर्ड लेयर होती है इसकी वह इंडोमेट्रियम से बनी होती है। ठीक है, जो यूट्रस की बोन होती है तीन लेयर से बनी होती है, एक है प्रीमेट्रियम, सेकंड लेयर है मायोमेट्रियम, और थर्ड वाली लेयर है इंडोमेट्रियम। ठीक है, अब यह Progesterone जो कार्पस लूटियम से Progesterone बन रहा है, यह Progesterone क्या है, इंडो, आ, यह इंडोमेट्रियम की लेयर को बनाता है। Progesterone क्या होता है, Progesterone जो है यह इंडोमेट्रियम की लेयर को बनाता है। ठीक है, इंडोमेट्रियम की लेयर को यह Progesterone बनाता है। ठीक है, किसकी लेयर को बनाता है, जो मैंने रेड कलर को दिखाया गया, यह क्या है, इंडोमेट्रियम की लेयर है। ठीक है, इंडोमेट्रियम की लेयर को यही Progesterone हार्मोन बनाता है। ठीक है, यूट्रस की जो बोन है वह तीन लेयर से मिलकर बनी होती है, प्रीमेट्रियम, मायोमेट्रियम और इंडोमेट्रियम। इंडोमेट्रियम जो यह लेयर है रेड कलर का जो दिखा रहा, दिखाया हूं मैं आपको, यह इंडोमेट्रियम की लेयर है। ठीक है, यह Progesterone यही इंडोमेट्रियम की लेयर को बनाता है। ठीक, इंडोमेट्रियम की लेयर को बनाता है। अब जो यह ओवम है, ओवम निकला, ओवम जो निकला, इसी प्रक्रिया को ओवुलेशन कहते हैं। यह ओवम जाके यहाँ पे, आ, यहाँ पे आता है। ठीक है, इस आ, फीमेल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम के, आ, सिस्टम के इस वाले हिस्से पे आता है। ठीक है, यही जब यही ओवम किसी आ, स्पर्म से, यही ओवम जब किसी स्पर्म से इसका फर्टिलाइज हो जाता है, ठीक है, यह स्पर्म किस आ, ओवम को फर्टिलाइज कर देता है। फर्टिलाइज करने के बाद जो फर्टिलाइज कर देता है ओवम से, जब आ, जो स्पर्म, आ, कोई भी स्पर्म ओवम से जब इसको फर्टिलाइज कर देता है, फर्टिलाइज करने के बाद आके यह जाइगोट इस मायो का इंडोमेट्रियम की दीवार से आके लग जाता है। ठीक है, इंडोमेट्रियम की दीवार से आके लग जाता है, और लगने के बाद लगने के बाद यहाँ पे, आ, यहाँ पे एक के लेयर और डेवलप हो जाता है, जिसे कहते हैं प्लासेंटा। जिसे क्या कहते हैं, प्लासेंटा। प्लासेंटा भी Progesterone का सिक्रीशन करता है। ठीक है, प्लासेंटा क्या करता है, Progesterone का सिक्रीशन करता है। I hope आपको इतनी बातें समझ में आई होंगी। ठीक है, मैंने आपको क्या बताया, मैंने बताया कि Progesterone, Progesterone जो है यह एक स्टेरॉयड हार्मोन है, इसी को सेक्स हार्मोन भी कहते हैं। ठीक है, Progesterone को, Progesterone का सिक्रीशन फीमेल में ओवरी के कार्पस लूटियम पार्ट से होता है, और रहा सवाल मेल में, तो मेल में यह एड्रिनल ग्लैंड से सिक्रीट होता है। कौन, Progesterone. उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे आपको बताया कि यह क्या है, यह फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, ठीक है, female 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 reproductive system है। फीमेल के मैंने ओवरी वाले पार्ट को मैंने जूम करके आपको दिखाया, ठीक है, जूम करके दिखाया। मैंने बताया कि ये ब्लड वेसल्स हैं, यहाँ पे कुछ फॉलिकल्स हैं, फॉलिकल्स का डेवलपमेंट कैसे होता है। पिट्यूटरी ग्लैंड से एफ एस एच और एल एच एच नाम के दो हार्मोन सिक्रीट होते हैं। एफ एस एच मतलब होता है फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, ठीक है, तो यह फॉलिकल को डेवलप करवाता है, ग्रोथ करवाता है फॉलिकल्स का। अब यह ग्रोथ करता है तो ग्रोथ करके यह जब डेवलप होता है तो प्राइमरी फॉलिकल सेकेंडरी फॉलिकल में प्राइमरी फॉलिकल से यह प्राइमरी फॉलिकल्स में कन्वर्ट होता है, फिर प्राइमरी फॉलिकल से यह सेकेंडरी फॉलिकल में कन्वर्ट होता है, ठीक है। और सेकेंडरी फॉलिकल के बाद यह ग्राफियन फॉलिकल में कन्वर्ट हो जाता है। अब यह जो एल एच हार्मोन का क्या काम है, एल एच मतलब ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन। ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का जब लेवल ब्लड में अधिक होता है तो यह ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन ग्राफियन फॉलिकल को रैप्चर कर देता है। क्या? ग्राफियन फॉलिकल को रैप्चर कर देता है। अब रैप्चर कर देगा तो क्या होगा, रैप्चर कर देगा तो इस इस ग्राफियन फॉलिकल से ओवम बाहर निकलेगा। ओवम के बाहर निकलने की प्रक्रिया को ओवुलेशन कहते हैं। और जो रैप्चर के बाद जो ये पार्ट बचा हुआ यही पार्ट कार्पस ल्यूटियम में कन्वर्ट रहता है। और कार्पस ल्यूटियम से क्या Progesterone का सिक्रीशन होता है, ठीक है। और जो ये ओवम है फीमेल के रिप्रोडक्टिव सिस्टम के इस वाले पार्ट में जाके वह डिपॉजिट हो जाता है, या यहाँ पे यह चला जाता है ओवम, ओवम, ठीक है। उसके बाद जब जब कोई भी स्पर्म इस ओवम को फर्टिलाइज कर देता है, कर देगा तो फर्टिलाइज ओवम इस इंडोमेट्रियम की दीवार पे आके लग जाता है, जो जाइगोट होता है, ठीक है। अब जाइगोट जाहिर सी बात है हर एक चीज को न्यूट्रिशन चाहिए, डेवलप के लिए न्यूट्रिशन चाहिए, जाहिर सी बात है जितने भी लोग हैं उसे न्यूट्रिशन चाहिए। तो इस जाइगोट को कुछ दिनों के बाद, मतलब कुछ दिनों के बाद यहाँ पे एक लेयर और बन जाती है जाइगोट के ऊपर, जिसे प्लासेंटा कहते हैं। प्लासेंटा के थ्रू यह जाइगोट न्यूट्रिशन लेता है और यह प्लासेंटा भी Progesterone hormone का सिक्रीशन करता है, ठीक है। उसके बाद मैंने बताया कि यूट्रस जो है, यूट्रस की जो बोन है ये तीन लेयर से मिलकर बनी होती है, प्रीमेट्रियम, मायोमेट्रियम, इंडोमेट्रियम। प्रीमेट्रियम को क्या होता है, प्रीजोमेट्रियम है जिसे पेरीमेट्रियम भी कहते हैं। इस पेरीमेट्रियम को, पेरीमेट्रियम जो इसकी लेयर है, पेरीमेट्रियम वाली लेयर को फर्स्ट लेयर कहते हैं, मायोमेट्रियम वाली लेयर को सेकंड लेयर कहते हैं, एंडोमेट्रियम वाली लेयर को थर्ड लेयर कहते हैं। अब ये Progesterone का सिक्रीशन होता है, Progesterone क्या करता है, मायोमेट्रियम की जो लेयर है उसी मायोमेट्रियम की लेयर को बनाता है, ठीक है, बनाता है। अब यह ओवम जब इस हिस्से पे गया तो यहाँ पे जब किसी स्पर्म में इसे फर्टिलाइज कर दिया, फर्टिलाइज करने के बाद तो जाइगोट बन गया। जाइगोट आके मायोकार्ड मायो जो यह जाइगोट है वह इंडोमेट सॉरी इंडोमेट्रियम की दीवार पे आके लग गया, ठीक है, दीवार पे लग गया। कुछ दिनों के बाद वहाँ पे एक जाइगोट के ऊपर एक और लेयर बनाती है जिसे प्लासेंटा कहते हैं। प्लासेंटा भी Progesterone का सिक्रीशन करता है। यह एक नॉर्मली फंक्शन है, ठीक है। उसके बाद यही Progesterone मान लीजिए इरेगुलर हो गया, अब ध्यान दीजिए, Progesterone इरेगुलर हो गया, Progesterone का सिक्रेशन सही से नहीं हो रहा, टाइम टाइम पे नहीं हो रहा, तब देखिए क्या कंडीशन होते हैं, बहुत आ, क्या क्या चीज़ें होती हैं, कैसे क्या कंडीशन उत्पन्न हो सकते हैं, तो इस चीज़ को हम देखते हैं। जब यही Progesterone इरेगुलर हो जाता है तो क्या होगा, इरेगुलर हो जाएगा तो इरेगुलर में ये जो रेड कलर आपको, आपको दिखाया गया है, यह इंडोमेट्रियम की जो लेयर है वह प्रॉपरली सही से बनेगी नहीं, ठीक है, प्रॉपरली सही से नहीं बनेगी तो क्या होगा, प्रॉपरली सही जब नहीं बनेगी तो यहाँ पे जो यह ओवम है, मान लीजिए जैसे Progesterone है, ठीक है, उसने इंडोमेट्रियम की लेयर को बनाया, वह इरेगुलर हो गया, ध्यान दीजिए इरेगुलर हो गया तो इंडोमेट्रियम की लेयर नहीं बनी, ठीक है। अब उसके बाद क्या है, यहाँ से मैंने बताया ना कि जब ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन ब्लड, ब्लड में ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का लेवल अधिक हो जाता है तो ग्राफियन फॉलिकल को रैप्चर कर देता है, और रैप्चर करने के बाद में रप्चर करने के बाद यह ओवम जो है, ओवम यहाँ पे आ जाता है, यहाँ पे फीमेल की रिप्रोडक्टिव सिस्टम के इस वाले पार्ट पे आता है, और आने के बाद में मान लीजिए यहाँ पे कोई भी जो ओवम है यह फर्टिलाइज ना हो, फर्टिलाइज ना हो तो फर्टिलाइज ना हो तो फर्टिलाइज नहीं होगा तो मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान यही यही जो है मतलब क्या, यही ओवम जो है ये मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान यही ओवम सिक्रीट आउट हो जाता है, हर मंथ में यह ओवम निकलता रहता है, ठीक है। यहाँ पे फर्टिलाइज नहीं हुआ तो रुकेगा है नहीं, जाहिर सी बात, तो यह मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान यह है और इंडोमेट्रियम की दीवार टूट के बाहर निकलने निकलती है कब, मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान, ठीक है। अब, अब होता क्या है, जो एल एच है ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन ब्लड में लेवल इसका अधिक है, मान लीजिए ग्राफियन फॉलिकल से यहाँ से ओवम बाहर निकले ही ना, कंडीशन हो सकता है ना कि मान लीजिए यहाँ से रैप्चर हो ना, ओवम बाहर ना निकले, ठीक है। तो जब ओवम बाहर निकलेगा ही नहीं तो ओवम बाहर निकलेगा नहीं तो जो ये यह है कार्पस लूटियम में कन्वर्ट होगा नहीं, तो कार्पस लूटियम क्या होगा, धीरे धीरे खत्म हो जाएगा। खत्म होने का मतलब क्या है, धीरे धीरे मतलब इसका जो एक जो कार्पस लूटियम है Progesterone को बना रहा है, मैंने कहा Progesterone इरेगुलर हो जाए। इरेगुलर कब होगा, जब corpus luteum, corpus luteum progesterone का सिक्रेशन करेगा नहीं, Progesterone का सिक्रेशन करेगा नहीं तो Progesterone इरेगुलर है तो मायोकार्डियम जो इंडोमेट्रियम की जो लेयर है वह बनेगा ही नहीं, बनेगा ही नहीं तो, तो जाहिर सी बात बनेगा ही नहीं तो ये, ये जो, जो मेन मुद्दा है घुमा फिरा के कहने का है, ध्यान दीजिए आप समझिए, जो ब्लड में ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है ग्राफियन, ग्राफियन फॉलिकल को रैप्चर किया ही नहीं, ठीक है। अब ये ग्राफियन फॉलिकल क्या होता है, ग्राफियन फॉलिकल कार्पस लूटियम में ना कन्वर्ट हो जाता होके हो जाता है कार्पस एल्बिकम में कन्वर्ट होता है, एल्बिकम में कार्पस कन्वर्ट हो जाता है कौन, कार्पस एल्बिकम में ग्राफियन फॉलिकल कन्वर्ट हो जाता है कार्पस एल्बिकम में, ठीक है, एल्बिकम में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। अब यह है जो यहाँ से इरेगुलर हो गया, पूरा सिस्टम आपको समझ में आ गया कि ओवम बाहर निकलेगा ही नहीं, कार्पस लूटियम होगा नहीं, तो कार्पस एल्बिकम में यह कन्वर्ट हो गया, ठीक है। अब यह इरेगुलर हो गया, इरेगुलर होने के बाद में यह जो इंडोमेट्रियम की जो लेयर है यह सब प्रॉपरली बनेगी नहीं, प्रॉपरली बनेगी नहीं तो, आ, तो प्रॉपरली बनेगी नहीं, और जो ये ओवम है यह फर्टिलाइज हो भी नहीं रहा है क्योंकि निकल रहा है तो हो भी नहीं रहा है, ठीक है। अब उसके बाद में मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है, मेंस्ट्रुअल साइकिल भी इरेगुलर हो जाएगा, ठीक है। वह टाइम टाइम पे नहीं, एक टाइम होता है मेंस्ट्रुअल साइकिल आने का ना कि क्या सारी चीज़ें हैं, कैसे कब मेंस्ट्रुअल साइकिल आना है कब नहीं आना है, ठीक है। अब मेंस्ट्रुअल साइकिल इरेगुलर हो गया, देखिए बहुत से लोगों में आज आजकल यह नॉर्मली हो गया, लगभग लगभग आप देखेंगे तो लगभग सिक्सटी से सेवेंटी फाइव परसेंट फीमेल को यह समस्या है, मतलब कि आ, जो उनका पीरियड है वह टाइम टाइम पे नहीं आता है। तो टाइम पे नहीं आने का कारण क्या है? या टाइम पे नहीं आने का कारण यही है कि उनका जो पीरियड है वह सही टाइम पे नहीं आता है और उनके काफ़ी सारी दिक्कतें होती हैं और समस्या होती है। तो कैसे क्या सारी चीज़ें उस चीज़ को हम यहाँ पे देखते हैं, ठीक है, दिक्कत होंगे। अब उसके बाद में फिर यह सही, सही से मतलब होगा नहीं तो यह दीवारें भी टूट टूट के बाहर निकलेगी, तो menstrual cycle irregular irregular menstrual cycle हो जाएगा और सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। अब उसके बाद में मान लीजिए सारे प्रोसेस हैं सही सही से हो रहा, मान लीजिए ब्लड में ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन का, पहले हम इसका नॉर्मली फंक्शन देखते हैं, मैंने आ, बता दें कि प्रॉपरली मान लीजिए Progesterone सही से काम नहीं कर रहा तब क्या सारी चीज़ें होंगी। अब हम देखते हैं मान लीजिए Progesterone सही से अच्छे से निकल रहा है तो, तो क्या होगा, तो इंडोमेट्रियम की जो लेयर है प्रॉपरली बन तो रही, जाहिर सी बात है प्रॉपरली बन रही है, यह जो यह ओवम है यह स्पर्म से फर्टिलाइज हो गया, फर्टिलाइज हो गया, फर्टिलाइज होने के बाद क्या है, जाइगोट में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। जाइगोट में कन्वर्ट कन्वर्ट होने से पहले यह जब इंडोमेट्रियम की लेयर प्रॉपरली अच्छे से बन जाती है, बन जाने के बाद क्या हो जाता है, सर, सर्विक्स के पास में यह इंडोमेट्रियम की जो लेयर है यह इसे ब्लॉक कर दे। ब्लॉक करने का मतलब एक लेयर बन जाता है, मतलब यहाँ से एक मतलब एक एक ऐसे रुका, रुकावट टाइप में हो जाएगा, सर्विक्स के पास में एक लेयर बन जाती है, इस चीज़ को यह मतलब अंदर बंद कर देती है। बंद करने के बाद में क्या करता है, यहाँ पे जाइगोट, जाइगोट के ऊपर एक लेयर बनेगी जिसे प्लासेंटा कहते हैं। प्लासेंटा से फिर अपना जाइगोट अच्छे से डेवलप करेगा, पूरा नाइन्थ मंथ, नाइन्थ मंथ तक इसका डेवलप होगा, यहीं पर रहेगा। और उसके बाद में फिर अपना फिर जैसे भी सारी चीज़ें होंगी, अगर अच्छी कंडीशन रही, अच्छे से प्रॉपरली पूरा फंक्शन किया तो उसके बाद में अच्छे से नॉर्मली डिलीवरी हो जाएगी, ठीक है, किसका जो फीटस रहेगा अंदर, ठीक है, ऐसे सारी चीज़ें हैं। उसके बाद में जब मैंने बताया कि जो इरेगुलर है, सही टाइम से नहीं निकल रहा है Progesterone, तो Progesterone सही इरेगुलर है, इरेगुलर होने की वजह से तो जो सर्विक्स के पास लेयर है, लेयर भी नहीं बनेगी, और जो ये इंडोमेट्रियम की लेयर है, उसके बाद में जो ये ओवम है, ये सब अपना मतलब टाइमिंग ना टाइमिंग पे नहीं आके अपना ये मतलब इरेगुलर होके और मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान उस चीज़ को अपना ये मतलब बाहर निकालते बा, मतलब बाहर निकाल देंगे और सारी चीज़ें अच्छे से प्रॉपरली फंक्शन नहीं करेंगे, ठीक है। और जो जो मतलब उसके बाद में जो ये ओवम है, ओवम ने फर्टिलाइज किया, जाइगोट बना प्लासेंटा के थ्रू, इसको मतलब न्यूट्रिशन दिया और सारी चीज़ें हुई, ठीक है। अब रहा सवाल जो, जो एक, जो ये मायोकार्ड, जो ये इंडोमेट्रियम की जो एक लेयर है, जो एक लेयर है, यह क्या करती है, मतलब उस चीज़ को कॉन्ट्रैक्ट से बचाती है। और कॉन्ट्रैक्ट से कैसे बचाती है उस चीज़ को हम यहाँ पे देखते हैं कि कॉन्ट्रैक्शन से कैसे क्या सारी चीज़ें होती हैं। जो फंक्शन है इंडोमेट्री, फंक्शन क्या है इसका, Progesterone का, इंडोमेट्रियम का फॉर्मेशन करता है। कौन? Progesterone. Progesterone जो है वह इंडोमेट्रियम का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। अब फॉर्मेशन करने के बाद क्या करता है, रिड्यूस करता है मसल कॉन्ट्रैक्शन को, मतलब मसल की कॉन्ट्रैक्शन को यह कम करता है कि मसल का कॉन्ट्रैक्शन ना हो। क्यों? क्योंकि कॉन्ट्रैक्शन को कम करता है। और क्यों क्यों कम करता है और कब कम करता है उस चीज़ को हम देखते हैं। कंसीव प्रेगनेंसी, जब फीमेल प्रेगनेंसी कंसीव कर लेती है, ठीक है। उसके बाद आल्सो कॉल्ड Pregnancy Hormone, इसीलिए इसको Pregnancy Hormone भी कहते हैं, ठीक है। अब हम यहाँ पे फिगर में देखते हैं, जब फीमेल ने प्रेगनेंसी कंसीव कर, कंसीव कर लिया, ठीक है। कंसीव करने के बाद यह जो, जो मतलब Progesterone है, Progesterone क्या करता है, इंडोमेट्रियम की लेयर का फॉर्मेशन तो कर दिया, लेकिन मसल की कॉन्ट्रैक्शन, मतलब जो एक, जो यहाँ पे सर्विक्स से लेके जो ये विजाइना, विजाइना के पास का जो हिस्सा होता है उस चीज़ को कॉन्ट्रैक्शन नहीं करने देता है, मतलब रिड्यूस, मतलब बहुत कम कॉन्ट्रैक्शन होगा। कॉन्ट्रैक्शन क्यों कम होगा? मान लीजिए कॉन्ट्रैक्शन को कम ना करे, मान लीजिए कॉन्ट्रैक्ट हो रही है दीवारें, ठीक है, अगर कॉन्ट्रैक्ट होगी तो जो ये जो जाइगोट बना है वह जाइगोट इंडोमेट्रियम की दीवार पे अच्छे से प्रॉपर्ली टिकेगा नहीं, टिकेगा नहीं। और, और क्या हो सकता है, कॉन्ट्रैक्ट किया तो जो इंडोमेट्रियम की जो दीवारें हैं वह रैप्चर हो जाएंगी। रैप्चर होने का मतलब, मतलब वह टूट जाएंगी और ये जो मतलब एक जो लेयर बन के इस चीज़ को मतलब वह रोका हुआ है वह भी मतलब रैप्चर हो गया, टूट, टूट जाएगा, और जिसकी वजह से ये सारी चीज़ें मतलब मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान या मतलब कह सकते हैं जो उसकी प्रेगनेंसी है वह नहीं रुकेगी और मतलब वह मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान मतलब बाहर हो जाएगा, ठीक है। तो इसी चीज़ के लिए ऐसा प्रोसेस ना हो, बेबी मतलब बेबी का अच्छे से डेवलपमेंट हो और वह न्यूट्रिशन ले, तो इसीलिए क्या करता है Progesterone, क्या करता है, इसके कॉन्ट्रैक्शन को वह कम कर देता है, मतलब बहुत ही कम कॉन्ट्रैक्ट करता है, ठीक है। तो हमने इसके फंक्शन को देखा कि इंडोमेट्रियम का फॉर्मेशन करता है कौन, Progesterone. अब यह रिड्यूस, रिड्यूस करता है मसल के कॉन्ट्रैक्शन को, कब, जब फीमेल प्रेगनेंसी कंज्यूम कर लेती है, इसीलिए इसे Pregnancy Hormone भी कहते हैं, ठीक है। I hope आपको मेरी इतनी बातें समझ में आई होंगी किसका, Progesterone का। अभी तक हमने कितनी चीज़ें चर्चा की, हमने देखा Progesterone को स्टेरॉयड हार्मोन, सेक्स हार्मोन के नाम से भी इसको जानते हैं। यह Progesterone, Progesterone का सेम का प्रोजेस्टिन नाम का एक हार्मोन है जो सिंथेट, सिंथेटिक, सिंथेटिक हार्मोन है। वह जो प्रोजेस्टिन नाम का एक सिंथेटिक हार्मोन जो कि Progesterone की तरह काम करता है, ठीक है। यह फीमेल में Progesterone हार्मोन जो है वह ओवरी के माध्यम से, मतलब ओवरी के कार्पस लूटियम से सिक्रीट होता है। अब रहा सवाल मेल में, मेल की है एड्रिनल ग्लैंड, जो कि किडनी के ऊपर एड्रिनल ग्लैंड पाया जाता है, वहाँ से सिक्रीट होता है, ठीक है। उसके बाद हमने यह सारी चीज़ देखा कि फीमेल का रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, उसमें कैसे क्या सारी चीज़ें होती हैं, कैसे क्या इसकी भूमिका होती है, उस चीज़ को मैंने समझाया, ठीक है। I hope हमारी, हमारी इतनी बातें आपको समझ में आई होंगी, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ये इतना इसका इंट्रोडक्शन था, अगर इतनी चीज़ें आपको समझ में आ गई तो आगे की जो चीज़ें हैं वह आपको समझने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। अब हम देखते हैं कि कैसे क्या सारी चीज़ें या मतलब इसके आगे का क्या प्रोसेस है, कैसे क्या सारी चीज़ें हैं, तो उस चीज़ को अब हम देखते हैं क्या है, ठीक है। Progesterone, it is a synthetic, it is a synthetic from cholesterol by corpus luteum and placenta as follows, ठीक है। अब क्या कह रहा है Progesterone, Progesterone की मान लीजिए अगर हम डिफिनीशन एक तरफ से हम अगर हम डिफिनीशन देखें कि मतलब क्या है, अभी तक हमने जो बताया यह इसका इंट्रोडक्शन था, कैसे क्या बॉडी में फंक्शन करता है, ठीक है। अब हम इसको थ्योरेटिकल देखते हैं कि थ्योरी के माध्यम से कैसे इस चीज़ को एक्सप्लेन किया गया है, ठीक है। Progesterone की अगर हम डिफिनीशन की बात करें तो it is a synthetic from cholesterol, ठीक है। यह मतलब it is synthetic from cholesterol by corpus luteum और प्लासेंटा एज फॉलोज, ठीक है। अब इस चीज़ को एक रिएक्शन के माध्यम से आपको दिखाया गया कैसे क्या, देखिए कोलेस्ट्रॉल जो है या कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल और साइड चैन क्लीवेज एंजाइम के माध्यम एंजाइम एंजाइम के थ्रू यह प्री जेनियोलोन में कन्वर्ट होता है। किसमें? प्री जेनियोलोन में कन्वर्ट होता है। कोलेस्ट्रॉल जो है, कोलेस्ट्रॉल और साइड चैन क्लीवेज एंजाइम के थ्रू यह प्रीजेनियोलोन में कन्वर्ट होता है। अब यह प्रीजेनियोलोन डिहाइड्रोजिनेज और आइसोमरेज के माध्यम से यह Progesterone में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। यह आपको मतलब ये कहते हैं समझने में, मैंने तो आपको बता दिया, लेकिन इस चीज़ को आपको याद करना या कंठस्थ करना यह आपकी जिम्मेदारी है। मतलब इस चीज़ को आपको करना है, मतलब कैसे क्या सारी चीज़ें हैं कि क्योंकि इसमें समझाने के लिए कुछ है नहीं, जो समझाने वाले प्रोसेस था मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया कि कैसे क्या सारी चीज़ें हैं, ठीक है। Progesterone की अगर ये अगर हम क्या बोलते हैं उसके अगर हम इसके डिफिनीशन की बात करें तो it is a synthetic from cholesterol by corpus luteum as placenta as follows. Progesterone जो है, कोलेस्ट्रॉल जो है या कोलेस्ट्रॉल और साइड चेन क्लीवेज एंजाइम के थ्रू यह प्रीजेनियोलोन में कन्वर्ट होता है। प्रीजेनियोलोन डिहाइड्रोजिनेज और आइसोमरेज एंजाइम के थ्रू यह Progesterone में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है। I hope आपको इसका मतलब जो डिफिनीशन है वह समझ में आया होगा। उसके बाद जो इसका मेटाबॉलिक फंक्शन है, मेटाबॉलिज मेटाबॉलिज्म ऑफ Progesterone क्या है, अगर हम मेटाबॉलिज्म ऑफ Progesterone की इसकी बात करें तो मेटाबॉलिज्म ऑफ Progesterone क्या है, देखिए इट, इट मतलब कौन, progesterone. It is a transport in bound from to protein transcortin. ध्यान दीजिए यह कहना क्या जाता है, इट इज ए ट्रांसपोर्टेड मतलब यह ट्रांसपोर्ट करता है इन बाउंड फ्रॉम प्रोटीन, मतलब यह प्रोटीन की बाउंड फॉर्म को ट्रांसपोर्ट करता है किसमें, ट्रांसकोर्टिन में।
ठीक है, ध्यान दीजिए, इट इज ए ट्रांसपोर्ट, मतलब ट्रांसपोर्ट करता है इन बाउंड, मतलब बाउंड फॉर्म टू प्रोटीन, मतलब प्रोटीन के बाउंड फॉर्म को किसमें, ट्रांसकोर्टिन में कन्वर्ट करता है या ट्रांसपोर्ट करता है। ठीक है, अब देखिए सेकंड पॉइंट इसका क्या है, it is a convert to pregnenolone, it is convert to pregnenolone which is excreted in urine as glucuro-, glucuronide conjugate. ठीक है, ग्लूकोरोनाइड कॉन्जुगेट मतलब जो यह कन्वर्ट होता है प्रीजेनियोडोल में, अब यह एक्सक्रीट होता है किसमें, यूरिन के थ्रू ग्लूकोरोनाइड कॉन्जुगेट के। ठीक है, ग्लूकोरोनाइड कॉन्जुगेट के थ्रू या मतलब एक्सक्रीट होता है कहाँ पे, यूरिन में। इट इज या कन्वर्ट करता है, Progesterone कन्वर्ट होता है प्रीजेनियो, प्रीजेनिडोल में, जो which is excrete in urine as glucuronide conjugate. ठीक है, आई होप आपको मेटाबॉलिज्म, मेटाबॉलिज्म ऑफ Progesterone और Progesterone का फंक्शन, इतनी बातें आपको समझ में आई होंगी। अब हम देखते हैं कि क्या फंक्शन ऑफ Progesterone, मतलब Progesterone, Progesterone का क्या फंक्शन है। ठीक है, अभी आप कहोगे कि Progesterone का फंक्शन यहाँ पे आप बता रहे हो, अब Progesterone का फंक्शन आपने यहाँ पर भी बताया है, तो जो यहाँ का ए वाला जो फंक्शन है, यह फंक्शन मैंने आपको समझाने के लिए बताया था। यह फंक्शन अगर आप इसकी जगह पे ए लिख दोगे, लिख दोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं। यह फंक्शन मतलब एक कहते हैं ना कि समझाने के तरीके एक अपने लैंग्वेज में था कि क्या सारी चीज़ें हैं। अगर आप यहाँ पे इस चीज़ को लिख सकते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कैसे क्या सारी चीज़ें हैं कि कैसे क्या दिक्कत है। ठीक है, मतलब कैसे Progesterone ने यहाँ पे प्रॉपर्ली फंक्शन किया, ये आपको समझाने के लिए मैंने बताया था। अगर इस फंक्शन को आप यहाँ पर रख, लिख सक-, लिख दोगे तो इसमें कोई प्रॉ-, प्रॉब्लम नहीं होगा। या तो आप क्या कर, कर सकते हो, इसी फंक्शन को आप यहाँ पे एक पॉइंट के रूप में आप और बढ़ा सकते हो। ठीक है, कैसे, जैसे कि Progesterone क्या है, endometrium formation, reduce muscle contraction, conceive pregnancy, also called also called pregnancy hormone. ठीक है, यह फंक्शन था। उसके बाद हम देखते हैं कि फंक्शन ऑफ Progesterone क्या है। यह require for the implantation of fertility ovum and maintenance of pregnancy. ठीक है, यह क्या करता है, यह रिक्वायर मतलब यह मतलब, अ, रिक्वायर मतलब यह मतलब देता है, या मतलब कह सकते हैं ना कि प्रेगनेंसी को यह मेंटेन करता है। फर्टिलिटी ऑफ वुमन, जब ओवम फर्टि-, अ, फर्टिलाइज हो जाता है उसके बाद यह, अ, प्रेगनेंसी को यह मेंटेन करता है, कौन, Progesterone. अब और यह और ड्यूरिंग ओवुलेशन, जब ओवुलेशन होता है, ड्यूरिंग ओवुलेशन उस टाइम बॉडी का जो टेम्परेचर होता है 0.5 से लेकर 1.5 डिग्री फारेनहाइट इंक्रीज हो जाता है। ठीक है, हमारे बॉडी का टेम्परेचर कितना होता है नॉर्मली, 37 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, अगर हम फारेनहाइट की बात करें अट्ठानवे, अ, ninety, ninety eight point four degree Fahrenheit हमारे बॉडी का टेम्परेचर होता है अगर हम फारेनहाइट की बात करें। यहाँ पे इंक्रीज आपको दिखाया गया फारेनहाइट में। ठीक है, तो 98.4 फारेनहाइट जो हमारे बॉडी का टेम्परेचर है वह उस टाइम ना होकर जब ड्यूरिंग ओवुलेशन होगा तो वह 0.5 से लेकर one point five, one point five degree Fahrenheit increase हो जाता है। ठीक है, उसके बाद हम क्या देखते हैं, सीरम Progesterone डिटर्मिनेशन, ठीक है। सीरम पी लिखा हूँ तो पी फॉर यहाँ पे Progesterone ही होगा। सीरम का, सीरम Progesterone का डिटर, मतलब डिटर्मिनेशन करते हैं का Progesterone का कहाँ पे, सीरम में। मतलब इस जो यहाँ पे टॉपिक है या हेडिंग है सीरम Progesterone डिटर्मिनेशन, कहने का मतलब ये है कि हम Progesterone का डिटरमाइन करेंगे या डिटर्मिनेशन करेंगे कहाँ पे, सीरम में, ठीक है। Evaluate, evaluate the function state of the corpus luteum infertility subject. क्या देखिए इवैल्यूएट, सॉरी देखिए evaluate the functioning state of the corpus luteum, corpus luteum infertility subject, ठीक है। वहाँ पे देखते हैं कि मतलब जो इनफर्टिलिटी मतलब जो मतलब जो फीमेल प्रेगनेंसी कंज्यूम नहीं कर रही है, मतलब इनफर्टिलिटी सब्जेक्ट, मतलब कि वहाँ पे हम देखते हैं कि इसका सीरम Progesterone का मतलब क्या लेवल वहाँ पे है। Evaluate the functional state of the corpus luteum infertility the subject, ठीक है, वहाँ पे हम देखते हैं। अब देख और इसका सेकंड पॉइंट क्या है कि furnish and indication of the of the day of ovulation, ठीक है। वही कहने का इसका मतलब है कि furnish and indication of the day of ovulation. उसके बाद क्या है, कन्फर्म बेसल बॉडी टेम्परेचर। ये पॉइंट इसका यहाँ पे मेन है कि confirm basal body temperature temperature measurement of the measurement of the uh, measurement of the uh, of the ovulation and uh, formation of the corpus luteum. देखिए यहाँ पे आप देखिए कि कन्फर्म बेसल बॉडी टेम्परेचर, ठीक है, जब मतलब बॉडी का जो टेम्परेचर होता है जब इंक्रीज होता है उस टाइम जब हम मेजर कर, मेजरमेंट करते हैं, उसके मेजरमेंट करते हैं और occurrence of the ovulation and and formation of the corpus luteum, जब मेजरमेंट करते हैं कि मतलब कितना टेम्परेचर इंक्रीज हुआ, उसके बाद में हम क्या देखते हैं वहाँ पे कि जब ओवुलेशन होता है, ओवुलेशन होने के बाद में कार्पस लुटियम का जब फॉर्मेशन होता है उस चीज़ को हम देखते हैं कि जैसे मान लीजिए कार्पस लुटियम ओवुलेशन हो रहा है, कार्पस लुटियम का फॉर्मेशन हो रहा है, ठीक है, उसी उस टाइम हम देखते हैं कि कितना हमारा सीरम में Progesterone का लेवल है उस टाइम। और जब मतलब कन्फर्म बेसल बॉडी टेम्परेचर, मतलब जब हमारे बॉडी का टेम्परेचर इंक्रीज होता है और ओवुलेशन होता है, ओवुलेशन होने के बाद में जब कार्पस लुटियम का फॉर्मेशन होता है उस टाइम हम देखते हैं कि हमारे सीरम में Progesterone का कितना लेवल है, ठीक है। उसके बाद हम देखते हैं एक्सपेक्टेड रेफरेंस वैल्यू, हमारा मतलब कितना मतलब आ, मतलब कितना आ, कह सकते हैं कि एक रेंज, मतलब जैसे कि मतलब सिक्रीशन हो रहा है, मैंने कहा इरेगुलर हो, रेगुलर हो, टाइम पे हो, टाइम पे ना हो, सिक्रीशन हो, तो कितना यह सिक्रीट करेगा, इस चीज़ को हम देखते हैं, ठीक है। अगर हम मेल की बात करें, मेल की बात करें तो यह मेल में अंडर 100 मिलीग्राम पर डीएल, मतलब 100 मिलीग्राम या 100 मिलीग्राम पर डीएल से कम सिक्रीट होगा, एक्सपेक्टेड रेफरेंस वैल्यू है, ठीक है। आपको हर बुक में अलग अलग मिलेगा, अलग अलग राइटर ने अलग अलग दिया होगा, लेकिन जो जो मुझे पता है मैं आपको बता रहा हूँ, अगर आप इस चीज़ को कहीं पर भी लिखोगे तो यह जो रेफरेंस वैल्यू है गलत नहीं होगा, क्योंकि हर बुक में आपको एक दो पॉइंट मतलब जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे अंडर, अंडर 100 मिलीग्राम पर डीएल है, कहीं पे आपको 95 मिलीग्राम पर डीएल होगा, तो इससे इसमें, आ, इसमें आपको कंफ्यूज होने की बात नहीं है कि मतलब यहाँ पे सर ने कुछ और पढ़ाया और मतलब बुक में कुछ और दिया है, तो मतलब, मतलब यह वैल्यू गलत नहीं है। जो मुझे पता मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब हर बुक में अलग अलग मिलेगा, तो उस चीज़ में आप कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। एक्सपेक्टेड रेफरेंस वैल्यू जो है मेल में अंडर 100 मिलीग्राम पर डीएल होगा, मतलब मेल में यह 100 मिलीग्राम पर डीएल से कम सिक्रेट होगा। फीमेल की बात करें, फीमेल में यह तीन कंडीशन में सिक्रेट होगा, ठीक है। पहला क्या है, अंडर 150 मिलीग्राम पर डीएल, मतलब 150 मिलीग्राम पर डीएल से कम सिक्रेट होगा। किस कंडीशन में, फॉलिकल फेज में। अगर फीमेल फॉलिकल फेज में है उस टाइम उसमें 150 मिलीग्राम पर डीएल से कम सिक्रेट होगा क्या, Progesterone. अब वहीं पे 300 मिलीग्राम पर डीएल सेकंड के सेकंड में अगर वह फीमेल ल्यूटियल फेज में है तो 300 ग्राम, 300 मिलीग्राम पर डीएल सिक्रीट होगा क्या, Progesterone. अगर ड्यूरिंग फर्स्ट ट्राइमेस्टर, अगर उसका फर्स्ट ट्राइमेस्टर है ड्यूरिंग फर्स्ट ट्राइमेस्टर, तो उस टाइम उसका 1500 से लेके 5000 मिलीग्राम पर डीएल सिक्रीट होगा क्या, Progesterone, ठीक है। Progesterone का लेवल अधिक रहेगा, अधिक रहेगा तो आप समझ सकते हैं कि मतलब अच्छे से या एंडोमेट्रियम की दीवार, एंडोमेट्रियम की जो लेयर होगी अच्छे से मैच्योर होगी, प्रॉपरली मतलब फंक्शन होगा। सर्विक्स, सर्विक्स के पास जो यहाँ पे है वह, वह अच्छे से मतलब यहाँ पे एक रुकावट के रूप में बन जाएगा, मतलब एक जो मतलब कह सकते हैं मतलब एक लेयर बन जाती है सर्विक्स के पास, और अच्छे से यहाँ पे इसका न्यूट्रिशन होगा किसका, जाइगोट का, फिर प्लासेंटा बनेगा, मतलब ड्यूरिंग, ड्यूरिंग फर्स्ट ट्राइमेस्टर, मतलब फर्स्ट ट्राइमेस्टर में 1500 से लेके 5000 मिलीग्राम पर डीएल सिक्रीट होगा क्या, Progesterone, ठीक है। I hope आपको मेल फीमेल में जो एक्सपेक्टेड रेफरेंस वैल्यू पता था वह आपको पता, पता चल गया कि क्या है इसका वैल्यू, ठीक है। यह चीज़ आपको याद करना है, इसमें कुछ समझाने वाली बात नहीं है, ठीक है। अब रहा सवाल इसका क्लिनिकल सिग्निफिकेंस का, ठीक है। अगर मान लीजिए यह पेपर में आ गया, या मान लीजिए कहीं पर पूछा गया, या मान लीजिए मतलब कुछ भी चीज़ हो कहीं पर भी आपको यह लिखना हुआ, तो क्लिनिकल सिग्निफिकेंस आप लिखना मत भूलिए, क्योंकि आप इतना सारी चीज़ें लिख देंगे कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन अगर क्लिनिकल सिग्निफिकेंस आप लिखना भूल जाएंगे तो मान लीजिए यह ये आधा से अधिक नंबर यह कैरी करता है कौन, क्लिनिकल सिग्निफिकेंस, ठीक है। तो क्लिनिकल सिग्निफिकेंस आपको लिखना जरूरी है, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किसी भी अगर हार्मोन की आप हार्मोन पढ़ोगे तो वहाँ पे क्लिनिकल सिग्निफिकेंस आपको लिखना मस्ट होता है, ठीक है। अब हम देखते हैं कि क्लिनिकल सिग्निफिकेंस क्या है, ठीक है। Primary hypogonadism occur due to deficiency ovarian formation causing decrease ovulation, ठीक है। प्राइमरी हाइपोगोनेडिज्म, प्राइमरी हाइपोगोनेडिज्म में, में occur due to deficiency, deficiency होती किसकी, ओवरियन फॉर्मेशन, मतलब ओवरियन का फॉर्मेशन मतलब सही से नहीं होता, मतलब ओवरियन का फॉर्मेशन कम हो जाता है, कॉजिंग क्या होता है, डिक्रीज ओवुलेशन, ठीक है। अगर ओवरियन फॉर्मेशन कम हो रहा है तो, तो उसका क्या इफेक्ट पड़ेगा, डिक्रीज ओवुलेशन, मतलब ओवुलेशन भी सही से नहीं होगा, मतलब ओवुलेशन का ओवुलेशन भी मतलब बहुत कम होने लगेगा, कब, प्राइमरी हाइपोगोनेडिज्म में, ठीक है।
अब हम देखते हैं secondary hypogonadism the caused by impairment in pituitary gonadotropin function, ठीक है। Secondary hypogonadism this caused by impairment in pituitary gonadotropin function, ठीक है। सेकेंडरी हाइपोगोनाडिज्म में क्या होगा कि यह impairment in pituitary by impairment in pituitary gonadotropin function, ठीक है। तो क्लिनिकल सिग्निफिकेंस आपको एक कहते हैं ना कि कंठस्थ करना या याद करना, ये आप याद करना इसमें कुछ समझाने वाली बात नहीं थी, ये आपको मतलब याद करना है सारी चीज़ों को, कैसे क्या सारी चीज़ें थी, जितने भी समझाने वाले पॉइंट थे मैंने आपको यहाँ तक बता दिया। आज का जो हमारा टॉपिक था Progesterone यहीं पर समाप्त होता है। Progesterone में हमने क्या क्या पढ़ा उस चीज़ को हम देख लेते हैं। Progesterone है, Progesterone में मैंने बताया कि जो Progesterone है इसी को स्टेरॉयड हार्मोन भी कहते हैं, इस, इसी को सेक्स हार्मोन के नाम से भी जानते हैं। स्टेरॉयड और जो Progesterone है इसके अगर कंपोजिशन की बात करें तो इसमें इसका जो कंपोनेंट है इसमें कोलेस्ट्रॉल भी पाया जाता है, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल होता है। और अगर जो Progesterone है, Progesterone का सेम काम प्रोजेस्टिन भी करता है। जो प्रोजेस्टिन है वह एक सिंथेटिक हार्मोन है, ठीक है। मेल में, मेल में, सॉरी, फीमेल में, फीमेल में यह ओवरी के कार्पस ल्यूटियम पार्ट से सिक्रेट होता है, कौन, Progesterone. मेल की बात करें, मेल के ये किडनी के ऊपर एड्रिनल ग्लैंड पाया जाता है, एड्रिनल ग्लैंड से Progesterone सिक्रेट होता है, ठीक है। और हमने देखा कि यह फीमेल का रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, कैसे यहाँ पे ओवरी को मैं हमने जूम करके बताया कि कैसे फॉलिकल है, कैसे यहाँ पे डेवलपमेंट हो रहा है, कैसे क्या सारी चीज़ें हो रही हैं, और जो ग्राफियन फॉलिकल है कैसे रैप्चर हो रहा है, फिर कार्पस ल्यूटियम है, फिर कार्पस एल्ब्यूकम क्या है, उस चीज़ को भी मैंने बताया आपको, ठीक है। उसके बाद जो पिट्यूटरी ग्लैंड से जो हार्मोन दो सिक्रेट होते हैं, एफ एस एच और एल एच एस, यह फॉलिक स्टिमुलेटिंग हार्मोन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है। फॉलिक स्टिमुलेटिंग हार्मोन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन को कहेंगे आप क्या है, तो ये जो फॉलिक स्टिमुलेटिंग हार्मोन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन एक खुद का एक अलग टॉपिक है। जैसे Progesterone है वैसे यह भी फॉलिक स्टिमुलेटिंग हार्मोन और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन दोनों एक अलग अलग हार्मोन है, ठीक है। तो यहाँ पे इस चीज़ को मैं आपको नहीं बता रहा हूँ, बस इतना आप जानिए कि यह जो फॉलिक स्टिमुलेटिंग हार्मोन है यह फॉलिक को ग्रोथ करवाता है, मतलब डेवलप करवाता है, ठीक है। और ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन जो है यह ब्लड में इसका लेवल अधिक होता है। जब यह ब्लड में इसका लेवल अधिक होता है तो ग्राफियन फॉलिकल को यह रैप्चर कर देता है, और रैप्चर करता है तो वहां से ओवम बाहर निकलता है। ओवम के बाहर निकलने की प्रक्रिया को ओवुलेशन कहते हैं, ठीक है। उसके बाद जो ये बचा हुआ पार्ट है वो कार्पस ल्यूटियम में कन्वर्ट होता है। उसके बाद हमने Progesterone, उसके बाद फंक्शन देखा, फिर Progesterone का हमने डिफिनीशन देखा, फिर, फिर देखा मेटाबॉलिज्म फंक्शन क्या है कि कैसे क्या सारी चीज़ें होती हैं। फिर हमने यहाँ पर भी आपको फंक्शन बताया। फिर हमने देखा कि Progesterone का हम सीरम में, सीरम में डिटर्मिनेशन करते हैं तो उसमें क्या क्या सारी चीज़ें होती हैं, कब कब हम डिटर्मिनेशन करते हैं। उसके बाद हमने एक्सपेक्टेड डिफरेंस वैल्यू भी देख लिया क्या है। उसके बाद हमने क्लिनिकल सिग्निफिकेंस भी देख लिया, ठीक है। I hope हमारी आपको, हमारी बातें आपको इतनी समझ में आई होंगी। अगर यह टॉपिक में कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप हमसे कॉल करके पूछ सकते हैं या कमेंट करके आप हमें बता, बता सकते हैं कि क्या सारी चीज़ें। अगर जो भी चीज़ आपको नहीं समझ में आई होंगी तो कमेंट बॉक्स में मेरा नंबर दिया होगा, यहाँ से आप हमसे पूछ सकते हैं। अगर इस चीज़ का आपको नोट्स चाहिएगा तो नोट्स के लिए भी आप हमें बताएंगे तो हम उस नोट्स भी आपको प्रोवाइड कर देंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।